नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज की इस वीडियो में हम कक्षा बारह भौतिक विज्ञान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर द्वारा आयोजित बोर्ड परीक्षा 2022 के तहत महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर की सीरीज का पांचवां पार्ट लेकर आए हैं। इससे पहले हमने चार पार्ट के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर के वीडियोज बना दिए हैं, जिसमें ncert की पाठ्यपुस्तक के पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे चैप्टर के हमने महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखे हैं। आज की इस वीडियो में हम विद्युत चुंबकीय प्रेरण इस चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर देखने वाले हैं। यदि आपने पीछे की जो पार्ट्स हैं वो नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर उन वीडियोज़ की लिंक पर क्लिक करके उन वीडियोज़ को भी आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे भी ऐसे ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर physics से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहें। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो हमारा चैप्टर है विद्युत चुंबकीय प्रेरण, इस चैप्टर में से जो क्वेश्चन आने वाले हैं उनका अंक विभाजन। तो देखिए, इस चैप्टर में से हमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न दो मिलने वाले हैं। देखिए, दो वस्तुनिष्ठ प्रश्न मिल सकते हैं या यहाँ पर एक रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन मिल सकता है। एक प्रश्न रिक्त स्थान वाला भी आपको मिल सकता है, दोनों में से एक होगा। या तो एक रिक्त स्थान वाला क्वेश्चन आपको मिलने वाला है या दो वस्तुनिष्ठ प्रश्न मिलेंगे। एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न तो कंफर्म है और उनमें से एक जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न हो सकता है या रिक्त स्थान प्रश्न हो सकता है। इसके अलावा हमें अति लघुत्तरात्मक प्रश्न मिलने वाला है, इसका वन वर्ड या एक लाइन में आंसर देना होता है, एक अंक का ये होगा। एक हमें लघुत्तरात्मक प्रश्न मिलेगा जो वन एंड हाफ अंक का होगा और एक हमें इस चैप्टर में से आंकिक क्वेश्चन प्राप्त होने वाला है जो कि वन एंड हाफ अंक का होगा। तो देखिए, इस चैप्टर से हमें कुल मिलाकर पाँच क्वेश्चन मिलने वाले हैं और उनके कुल मिलाकर छह अंक होंगे। एक बार इस अंक विभाजन को फिर से समझ लीजिए। एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न होगा, एक रिक्त स्थान वाला प्रश्न होगा, एक अति लघुत्तरात्मक प्रश्न होगा, एक दीर्घ उत्तरीय या लघुत्तरात्मक जो प्रश्न है वो होने वाला है वन एंड हाफ अंक का, एक आंकिक प्रश्न होने वाला है वन एंड हाफ का। तो कुल मिलाकर पाँच क्वेश्चन होंगे और छह अंक के होने वाले हैं। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न, और वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के अंदर आप सबसे पहले देखिए इसका पहला क्वेश्चन।
वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में पहला क्वेश्चन देखेंगे आप कि प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण चुंबकीय फ्लक्स में समय के साथ होने वाली परिवर्तन के दर के बराबर होता है। देखिए, प्रेरित विद्युत वाहक बल का जो परिमाण होता है E बराबर होता है माइनस में N D phi B upon D T, और ये जो फॉर्मूला है वो हमें फैराडे के दूसरे नियम के तहत प्राप्त होता है। तो हमें ये पूछा गया है कि यह नियम दिया गया है तो फैराडे के द्वारा दिया गया, इसमें सही ऑप्शन सही होने वाला है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन के अंदर हमें कहा गया है कि एक तांबे की वलय को क्षैतिज रखा गया है तथा एक छड़ चुंबक को वलय की अक्ष की दिशा में गिराया जाता है तो गिरते हुए चुंबक का त्वरण होगा। देखिए, जब हम जब हम किसी चुंबक को एक तांबे की वलय, जो चालक की वलय है, उस पे गिराते हैं, जैसे ये हमारे पास में कोई वलय है इस तरीके से, और ऊपर से चुंबक गिराई जा रही है, ऐसे यदि चुंबक गिराई जा रही है नीचे की ओर, तो जैसे ये चुंबक नीचे आएगी इसके अंदर एक धारा प्रेरित हो जाएगी, और प्रेरित धारा की दिशा सदैव इस प्रकार से होती है कि वो इस चुंबक की गति का विरोध करेगी, और जब चुंबक की गति का विरोध होगा तो इसका जो एक्सेलरेशन है वो कम हो जाएगा, और जैसे ये चुंबक इसमें से निकलकर बाहर जाएगी तो इसकी गति का फिर से विरोध होगा। देखो, जब ये ऊपर से नीचे की यहाँ तक इसके पास में आ रही है तब तो इस पर प्रतिकर्षण बल लगेगा, और जैसे ये नीचे जाएगी तब इस पर आकर्षण बल लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो जो गुरुत्वीय त्वरण है उससे कम त्वरण से ये गिरेगी। तो हमें ऑप्शन देख लीजिए, गुरुत्वीय त्वरण से कम त्वरण इसका होने वाला है, एक्सेलरेशन इसका कम हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। तो देखिए यहाँ पर आप एक एक करके समझ लीजिए, जो सीसा संचायक सेल है वो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, विद्युत स्त्री विद्युत ऊर्जा को उष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट करती है, विद्युत जनित्र जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, और विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करने का कार्य करती है। तो यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन का solution विद्युत मोटर होगा। चौथा क्वेश्चन देखिए कि एक चालक छड़ नियत वेग v से चुंबकीय क्षेत्र B में गतिशील है, तो इसके दोनों सिरों के मध्य प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा यदि। देखिए एक बार इस क्वेश्चन को आप समझ लीजिए कि किसी छड़ के अंदर प्रेरित विद्युत वाहक बल, जिसे हम E बराबर बी एल वी से पुट करते हैं, ये प्रेरित विद्युत वाहक बल केवल और केवल तब उत्पन्न होगा जब B और एल दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। यदि दोनों एक दूसरे के समांतर हो गए तो नहीं होंगे। समांतर होने की स्थिति में, जैसे समांतर होने की स्थिति में जीरो हो जाएंगे, बी और वी एक दूसरे की समांतर होने की स्थिति में प्रेरित विद्युत वाहक बल जीरो हो जाएगा, और एल और वी भी एक दूसरे के समांतर होंगे तो प्रेरित विद्युत वाहक बल जीरो हो जाएगा। तो यहां पर आप देखेंगे समांतर या प्रति समांतर होते हैं तब प्रेरित विद्युत वाहक बल क्रिएट ही नहीं होगा। वी और बी जब समांतर हैं तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं होगा। वी और बी परस्पर लंबवत होंगे तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। इसमें ब ऑप्शन सही होगा। वी और बी विपरीत दिशा में है तो भी प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न नहीं होने वाला है। उपरोक्त सभी वाला ऑप्शन भी इसमें नहीं आएगा। कुल मिलाकर इसमें ब ऑप्शन सही होने वाला है। अगला जो क्वेश्चन है हमारे पास में वो है चुंबकीय फ्लक्स और प्रतिरोध का जो अनुपात है का मात्रक निम्न में से किस राशि के समान होगा। तो यहां पर आप देख लीजिए, चुंबकीय फ्लक्स जिसको हम फाई बी से पुट करते हैं, प्रतिरोध को हम आर से पुट करते हैं, तो इन दोनों का जो अनुपात है वो किसके तुल्य होगा। इस फाई बी को हम बी इंटू ए से पुट कर सकते हैं अपोन में आर। देखिए इनको हम एक अन्य फॉर्म में पुट करते हैं। देखिए इस फाई बी अपोन में आर को मैं लिख देता हूं, फाई बी के स्थान पर मैं पुट कर सकता हूं ई इंटू में टी, क्योंकि हम ये जानते हैं कि ई बराबर होता है डी फाई बी अपोन में डी टी। तो यहाँ से फाई के स्थान पर E into D T put कर सकते हैं। ई बट्टे में आर है, इसको हम आई लिख सकते हैं, और आई इंटू टी को आवेश क्यू लिखा जा सकता है। देन जो ये राशि है फाई बी अपॉन में आर, इसको हम क्यू के तुल्य रख सकते हैं। इसकी जो मात्रक होगा वो आवेश के समान होने वाला है। सिक्स्थ क्वेश्चन देखिए कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण के प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान केवल निर्भर करता है चालक के प्रतिरोध पर, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के सापेक्ष चालक के कोण पर, चुंबकीय क्षेत्र के मान पर, संबद्ध फ्लक्स के परिवर्तन की दर पर। तो देखिए प्रेरित विद्युत वाहक बल का जो मान होता है वो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है। इसे हम इस तरीके से भी पुट कर सकते हैं।
ये वाला solution होगा इसका। अगला जो क्वेश्चन है वो हमारे पास में है कि जब एक दंड चुंबक को कुंडली के अंदर प्रविष्ट कराया जाता है तो कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्न में से किस पर निर्भर नहीं करता है। तो देखिए, किसी कुंडली के अंदर जब हम चुंबक को प्रवेश करवा रहे हैं, दंड चुंबक को प्रवेश करवा रहे हैं, तो देखिए जैसे ऐसे हमारे पास में एक कुंडली है और उस कुंडली के अंदर हम कोई छड़ चुंबक लेकर जा रहे हैं। तो देखिए, छड़ चुंबक का वेग वेग कम ज़्यादा करेंगे तो प्रेरित विद्युत वाहक बल भी कम ज़्यादा हो जाएगा। कुंडली में घेरों की संख्या पर भी निर्भर करेगा। चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण मतलब इससे उत्पन्न होने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या पर भी डिपेंड करेगा, फेरों की संख्या पर भी निर्भर करता है। हमें ये पूछा किस पर निर्भर नहीं करता, तो कुंडली के तार का जो विशिष्ट प्रतिरोध है, उसकी जो प्रतिरोधकता है, उस पर डिपेंड नहीं करता। तत्पश्चात इसमें ऑप्शन the सही होगा। आठवां देखिए कि एक तांबे के तार की कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र के समांतर गतिशील होने पर प्रेरित विद्युत धारा का मान ज्ञात कीजिए। कि देखिए, चुंबकीय क्षेत्र और जो कुंडली है दोनों एक दूसरे के समांतर हैं, तो उसमें से पारित चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या शून्य होगी, उसमें कोई चुंबकीय क्षेत्र रेखा पास नहीं होगी। इसके कारण से उस कुंडली के अंदर कोई प्रेरित धारा ही उत्पन्न नहीं होगी। तत्पश्चात प्रेरित धारा की जो वैल्यू है वो शून्य होने वाली है। नौवां क्वेश्चन देखिए, लेंस का नियम देता है प्रेरित धारा का परिमाण, परिमाण नहीं बताता है। इसके अलावा प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण ये भी नहीं बताता, प्रेरित धारा की दिशा ये बताता है। प्रेरित धारा का परिमाण है और दिशा दोनों ये भी नहीं होगा। इसमें लेंज का जो नियम है वो प्रेरित धारा की दिशा को इंगित करता है। दसवां क्वेश्चन देखिए कि एक विद्युत संचरण लाइन में धारा उत्तर की ओर प्रवाहित हो रही है। यदि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र को नगण्य मान लिया जाए तो इस विद्युत लाइन के ऊपर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। देखिए एक बार इनकी दिशाओं को समझ लीजिए कि ये है उत्तर दिशा, ये है दक्षिण दिशा, ये है पूरा, और ये वाली जो डायरेक्शन है वो पश्चिम दिशा है। अब आप देखेंगे कि एक इस तरीके से वायर है जिसमें धारा नीचे से ऊपर की ओर, मतलब दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही है। हम दाहिने हाथ के अंगूठे के नियम की सहायता से इसके ठीक ऊपर की ओर, ठीक ऊपर तो अंगूठा इस वायर की दिशा में ले लेंगे, जो मुड़ी हुई अंगुलियाँ है वो पूर्व दिशा में होगी, तो ठीक ऊपर की ओर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो पूर्व दिशा में होगा, तो पूर्व की ओर होगा। इसमें ए ऑप्शन सही होने वाला है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है उसको देखिए कि यदि दो गुणा दस की घात माइनस तीन हेनरी सब प्रेरण वाली गुणांक वाली कुंडली में धारा 0.1 सेकंड में एक समान रूप से एक एम्पियर तक बढ़ती है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण होगा। हमें L की वैल्यू दे रखी है दो गुणा दस की घात माइनस तीन हेनरी। इसके अलावा ये बता रखा है कि धारा 0.1 सेकंड में जो dt समय है वो हमें दे रखा है 0.1 सेकंड। इसके साथ में हमें कहा गया है कि धारा एक समान रूप से एक एम्पियर तक बढ़ती है। तो धारा का जो मान है वो जीरो से लेकर कितना हो जाता है, एक एम्पियर हो जाता है। जीरो से लेकर कहाँ तक हो जाता है, एक एम्पियर तक हो जाता है। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण होगा, यहाँ पर आप देखेंगे कि E बराबर होता है माइनस में L D I upon D T. तो माइनस में L, L की जो वैल्यू है वो हमारे पास में है दो गुणा दस की घात माइनस तीन, और जो धारा में परिवर्तन है वो हमें दे रखा है एक। देखिए एक समान रूप से एक एम्पियर तक बढ़ती है, तो इस धारा में जो परिवर्तन है वो है एक, समय में जो परिवर्तन है वो हमारे पास में दे रखा है जीरो पॉइंट एक। तो यहाँ से हम पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो ऊपर लगा देंगे, एक जीरो ऊपर लगेगा तो ये आ गया हमारे पास में दस, तो ये आ गया हमारे पास में माइनस दो गुणा दस की घात माइनस दो, और फाइनली जो आंकड़ा निकल कर आएगा वो माइनस में आ रहा है जीरो पॉइंट जीरो दो वोल्ट। और यदि मैं इसके परिमाण की बात करूं तो जीरो पॉइंट दो वोल्ट इसका आंसर होने वाला है। तो जीरो पॉइंट दो वोल्ट प्रेरित विद्युत वाहक बल होगा, इसका हमें परिमाण पूछा है तो प्लस में होने वाला है। अब हम देखिए, हमने ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चनों के अंदर भी न्यूमेरिकल क्वेश्चनों को डाला है, ये भी आप समझते जाएंगे। बारहवें क्वेश्चन के अंदर हमें पूछा गया है कि सौ घेरों वाली उस कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक कितना होगा यदि इसमें पाँच एम्पीयर की धारा पाँच गुणा दस की घात तीन मैक्सवेल का चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न करे। तो यहाँ पर हमें एन की जो वैल्यू है वो दे रखी है सौ, एल का जो मान है वो हमें पूछा है। इसके अलावा इसमें पाँच एम्पीयर की धारा इतना चुंबकीय फ्लक्स उत्पन्न कर रही है। जो धारा है आई, इसकी वैल्यू दे रखी है पाँच एम्पियर, और जो चुंबकीय फ्लक्स है वो हमें दे रखा है फाई बी का जो मान है वो है पाँच गुणा दस की घात माइनस तीन मैक्सवेल। तो यहाँ से आप देखेंगे कि एन फाई बी बराबर होता है एल आई, तो एल बराबर हमारे पास में आ गया है एन फाई बी अपॉन में I, N की वैल्यू है सौ और जो फाई है, फाई बी है, इसकी वैल्यू हमें दे रखी है पाँच गुणा दस की घात तीन, और देखिए इसका जो मात्रक है वो हमें मैक्सवेल में दे रखा है। एक जो वेबर होता है वो दस की घात आठ मैक्सवेल के इक्वल होता है, तो एक मैक्सवेल के स्थान पर हम दस की घात माइनस आठ पुट कर देंगे, आठ वेबर पुट कर देंगे। तो देखिए एक मैक्सवेल किसके इक्वल आ जाएगा, दस की घात माइनस आठ वेबर के इक्वल आ जाएगा। आई की जो वैल्यू है वो हमें दे रखी है पाँच। अब यहाँ से हम कैलकुलेशन करेंगे तो देखिए पाँच से पाँच कैंसिल हो गया, दस की घात प्लस में हो गई पाँच, माइनस में हो गई है आठ, तो दस की घात माइनस में तीन हेनरी रह जाएगा। तो दस की घात माइनस तीन हेनरी इसका solution होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगले क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि एक कुंडली के लंबवत गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स कुंडली के लंबवत गुजर रहा है। फाई बी की वैल्यू हमें दे रखी है, फाई बी का फाई का जो मान है वो दस टी स्क्वायर प्लस पाँच टी प्लस एक दे रखा है। समय के साथ परिवर्तित होता है तो टी सेकंड में और फाई मिली वेबर में है। फाई किसमें है? मिली वेबर में। तो ये जो फाई है वो मिली वेबर में है। क्लियर। टी बराबर पाँच सेकंड पर कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल होगा। तो देखिए यहाँ से हमें टी बराबर पाँच सेकंड पर, इसको आप देख लीजिए मैंने फाई की वैल्यू पुट कर दी है, टी बराबर पाँच सेकंड पर हमें प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। इसमें हमें फेरों की संख्या नहीं दे रखी है, तो सीधा मैं ई बराबर माइनस में D phi B upon D T put कर देता हूँ। यहाँ पर फाई बी की वैल्यू हम पुट कर देंगे दस T square plus five T plus one ये हमें फाई बी की वैल्यू दे रखी है। चलिए तो इसको आप डिफ्रेंशिएट कर लेंगे तो ई बराबर हमारे पास में आ गया माइनस में बीस टी प्लस पाँच प्लस जीरो, तो ये कुल मिलाकर ई का जो मान है वो हमारे पास में आ गया माइनस में बीस टी माइनस पाँच, और टी बराबर पाँच सेकंड पर, टी बराबर पाँच सेकंड पर ई बराबर हमारे पास में आ गया बीस माइनस पाँच माइनस पाँच, तो ई बराबर हमारे पास में आ गया माइनस में सौ और माइनस का पाँच। ये जो वैल्यू होगी वो दस की घात माइनस तीन में भी है, तो यहाँ से गुणा में दस की घात माइनस तीन भी कर देंगे तो ये हमारे पास में आ गया है माइनस का 105 गुणा दस की घात माइनस तीन, जिसे हम माइनस में जीरो पॉइंट एक जीरो पाँच वोल्ट भी लिख सकते हैं। हमें इसमें परिमाण पूछा है तो ये वाला ऑप्शन इसमें सही होगा जीरो पॉइंट एक जीरो पाँच वोल्ट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौदहवां क्वेश्चन देख लीजिए कि किसी परिपथ में 0.1 सेकंड में धारा 5 एम्पियर से शून्य तक गिरती है। यदि औसत प्रेरित विद्युत वाहक बल 100 वोल्ट हैं तो परिपथ में प्रेरक के स्वप्रेरकत्व की गणना कीजिए। हमें देखिए अल्प समय अंतराल dt दे रखा है 0.1 सेकंड। धारा में जो परिवर्तन है, अंतिम जो धारा है वह है शून्य और प्रारंभिक धारा है पाँच, तो माइनस में पाँच एम्पियर धारा में परिवर्तन होता है। औसत प्रेरित विद्युत वाहक बल हमें 100 वोल्ट दे रखा है। स्वप्रेरकत्व की वैल्यू हमें पूछी है। हम ये जानते हैं कि E बराबर माइनस में L D I upon में डी टी होता है, तो L बराबर हमारे पास में आ गया है E बट्टे में डी आई अपॉन में डी टी। E का जो मान है वो हमें दे रखा है 100, डी आई का जो मान है वो हमें दे रखा है माइनस में पाँच और डी टी का जो मान है वो बट्टे से ऊपर चला जाएगा, वो पॉइंट एक दे रखा है। माइनस माइनस यहाँ से प्लस हो गया है, प्लस हो गया और एक जीरो भी कट जाएगा, दस में पाँच का भाग लगाएंगे तो दो हेनरी हमारे पास में आ जाएगा इसका solution. तो चौदहवें क्वेश्चन का जो solution है वो दो हेनरी होगा। पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित होता है। तो देखिए ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। किस सिद्धांत पर काम करता है? अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। लेकिन देखो ऑप्शन में आप देखेंगे चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, स्वप्रेरण के सिद्धांत पर, तो स्वप्रेरण के सिद्धांत पर काम नहीं करता, चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर भी काम नहीं करता। चुंबकीय प्रेरण का मतलब है एक मैटर से दूसरे मैटर के अंदर चुंबकीय गुण प्रेरित होना चुंबकीय प्रेरण होगा। ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, इसमें ब ऑप्शन सही होने वाला है, उपयुक्त में से कोई नहीं, ये ऑप्शन भी सही नहीं होगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। विद्यार्थियों, यदि अभी तक आपने हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए। साथ में इस वीडियो को अपने क्लासमेट्स के साथ में अधिक से अधिक शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स इसका लाभ उठा सकें। अब हम अगले पार्ट की ओर बढ़ते हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ऐसा क्वेश्चन इसमें से आने की प्रबल संभावना है। देखिए सोलहवां क्वेश्चन देखेंगे कि किसी कुंडली में स्वप्रेरण से उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल एवं कुंडली में धारा परिवर्तन की दर के अनुपात को कहते हैं। कि एक कुंडली में स्वप्रेरण की घटना घटित हो रही है तो ई और धारा परिवर्तन की दर, तो धारा परिवर्तन का जो दर है उसको डी आई अपॉन में डी टी से हमने पुट कर दिया है। इसका जो अनुपात होता है वो एल के बराबर होता है, जिसे हम स्वप्रेरकत्व कहते हैं। इसे क्या कहा जाता है? स्वप्रेरकत्व कहा जाता है। कैपिटल एल से इसको हम पुट करते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है, तो इसका solution होगा ऊर्जा संरक्षण नियम का पालन करता है, इसके अंदर आएगा ऊर्जा। अठारहवां क्वेश्चन देखेंगे कि जब किसी कुंडली के पास छड़ चुंबक का दक्षिणी ध्रुव लाया जाता है तो कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा होगी। ये हमारे पास में एक कुंडली है और इसके पास में यदि हम एन ध्रुव इसके नजदीक लाएँगे, सॉरी दक्षिणी ध्रुव को लाया जाता है, एस ध्रुव यदि हम इसके पास में लेकर आ रहे हैं तो इसका ये वाला जो फलक है वो एस ध्रुव की भांति काम करेगा। इसमें दक्षिणावर्त दिशा में धारा प्रेरित होगी, तो कुंडली में प्रेरित धारा की दिशा दक्षिणावर्त होगी, दक्षिणावर्त होने वाली है। दक्षिणावर्त दिशा में प्रेरित धारा की दिशा होगी, क्योंकि जैसे ही कुंडली इसके पास में आएगी तो लेंज ये, लेंज के नियम के अकॉर्डिंग ये कहता है कि कुंडली इसका विरोध करेगी, इसमें उत्पन्न धारा इस प्रकार से क्रिएट होगी, वो इसके आने का विरोध करेगा। तो एस फलक पास में आ रहा है तो ये एस फलक की भांति काम करेगी, इसमें से दक्षिणावर्त डायरेक्शन में धारा प्रवाहित होने वाली है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन अब देखेंगे कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे पृष्ठ के अभिलंबवत गुजरने वाली चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। प्रत्यावर्ती धारा जनित यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। यांत्रिक ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट करेगा? विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। तो ये थे कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस। अब हम अगले पार्ट की ओर बढ़ते हैं। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न देखेंगे कि स्वप्रेरण को विद्युत जड़त्व क्यों कहते हैं। तो देखिए स्वप्रेरण की घटना होती है, उसमें प्रेरित धारा की दिशा सदैव इस प्रकार से होती है कि वो सदैव उन्हीं कारणों का विरोध करती जिसके कारण से क्रिएट होती है। तो धारा में वृद्धि या कमी के कारण से होती है। तो स्वप्रेरण में प्रेरित धारा धारा में वृद्धि या कमी का विरोध करती है, इसलिए इसको हम स्वप्रेरण को विद्युत जड़त्व भी कहते हैं। तो देखिए मैं इसका आंसर पुट कर रहा हूं। स्वप्रेरण में उत्पन्न प्रेरित धारा, उत्पन्न प्रेरित धारा सदैव धारा में वृद्धि, जो कुंडली है उसकी धारा में वृद्धि या कमी का विरोध करती है, विरोध करती है, इसलिए स्वप्रेरण को विद्युत जड़त्व भी कहते हैं, विद्युत जड़त्व कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप, अन्योन्य प्रेरण गुणांक का विमीय सूत्र लिखिए। देखिए अन्योन्य प्रेरण गुणांक, अन्योन्य प्रेरण गुणांक को हम m से पुट करते हैं। E बराबर होता है m माइनस में m d I by D T. तो देखिए यहाँ से हमें m बराबर हम पुट कर देंगे E बट्टे में d I by D T. तो m की विमा अन्योन्य प्रेरण गुणांक है यहाँ पर, जो कि E बट्टे में डी आई अपॉन में डी टी की विमा के तुल्य होगा। तो यहाँ से आप देखेंगे कि E को हम W अपॉन में Q लिख सकते हैं और ये यहाँ पर I की विमा हो ही जाएगी, ऊपर आ जाएगी T की विमा। क्लियर?
डब्ल्यू टी और क्यू को हम लिख सकते हैं आई इंटू टी, तो आई स्क्वायर इंटू टी आ जाएगा, तो टी से टी कैंसिल हो जाएगा। हमारे पास में आ गया है कि डब्ल्यू अपॉन में आई स्क्वायर की वीमा, डब्ल्यू अपॉन में आई स्क्वायर की वीमा। तो डब्ल्यू की जो वीमा है वो देख लीजिए, M one L two T minus two और आई की वीमा हो जाएगी ए टू। फाइनली जो इसकी वीमा निकल कर आएगी, एम की वीमा मतलब अन्योन्य प्रेरण गुणांक हो चाहे स्वप्रेरण गुणांक हो, उसकी वीमा M one L two T minus two A minus two होगी। क्लियर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किसी कुंडली के स्वप्रेरकत्व की परिभाषा दीजिए। तो देखिए, किसी कुंडली के स्वप्रेरकत्व का मतलब है कि किसी कुंडली में धारा में वृद्धि या कमी के कारण या धारा में परिवर्तन के कारण स्वयं उसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल के उत्पन्न हो जाने की घटना को स्वप्रेरकत्व कहते हैं। तो देखिए डेफिनेशन लिख रहा हूं मैं आपके सामने। तो किसी कुंडली में, किसी कुंडली में धारा परिवर्तन के कारण, देखो जब धारा में परिवर्तन होगा तो चुंबकीय फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा। धारा में परिवर्तन होगा तो क्या होगा, चुंबकीय फ्लक्स में भी परिवर्तन होगा। स्वयं, स्वयं उसी कुंडली में, उसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल के उत्पन्न हो जाने की घटना को, हो जाने की घटना को, घटना को स्वप्रेरकत्व कहते हैं, स्वप्रेरकत्व कहते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि प्रतिरोध बॉक्स में कुंडलियां दोहरे किए हुए विद्युत रुद्ध तारों की बनाई जाती है। तो देखिए, स्वयं यदि एक अकेली कुंडली होती है तो उस कुंडली के अंदर स्वप्रेरण की घटना क्रिएट होती है, स्वप्रेरण के कारण से प्रेरित धारा उत्पन्न होती है और उनको क्या करते हैं, इस तरीके से दोहरा कर बना दी जाती है। एक वायर ऐसे होता है, फिर यहाँ पर ये जो कुंडली खत्म हो गई है, फिर इस तरीके से वापस इसमें इसी तरीके से एक वायर वापस आता है ऐसे। तो ऐसे करके दो तार एक साथ में ऐसे होंगे और उनकी वजह से क्या है, स्वप्रेरण की घटना को स्वप्रेरण के कारण से उत्पन्न प्रेरित धारा के प्रभाव को हटाने के लिए, तो इसका जो आंसर होगा वो देख लीजिए, स्व प्रेरण के प्रभाव को हटाने के लिए दोहरा कर बनाया जाता है, हटाने के लिए। क्लियर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पच्चीसवें क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा दीजिए। तो किसी, देखिए चुंबकीय फ्लक्स की डेफिनेशन क्या है कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे पृष्ठ के लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। तो इसका आंसर देख लीजिए कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में, किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे पृष्ठ के लंबवत लंबवत गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम लिखिए। देखिए जो छब्बीसवां क्वेश्चन है उसका solution देखेंगे। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम क्या कहता है? देखिए ये प्रेरित धारा की दिशा को बताता है कि फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम के अनुसार, देखिए एक डायग्राम से हम इसको एक बार समझ लेते हैं कि ये फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम है। उसके अकॉर्डिंग इस प्रकार से हम अंगूठे, मध्यमा और तर्जनी को इस प्रकार से फैलाएँगे कि दोनों तीनों एक दूसरे के लंबवत रहें। अंगूठा अंगूठा चालक के वेग की दिशा में, तर्जनी चुंबक के क्षेत्र की दिशा में, तो मध्यमा चालक में प्रेरित धारा की दिशा को इंगित करेगा। तो देखिए एक बार मैं इसको लैंग्वेज में पुट कर देता हूं। इस नियम के अनुसार दाहिने हाथ की, दाहिने हाथ के अंगूठे अंगूठे कोमा तर्जनी कोमा मध्यमा तीनों को इस प्रकार फैलाएं, तीनों को इस प्रकार फैलाएं कि एक दूसरे के लंबवत रहें, एक दूसरे के लंबवत रहें। फिर देखेंगे यदि अंगूठा चालक के वेग की दिशा में, चालक के वेग की दिशा में मध्यमा चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में, तो तर्जनी, ये हमने यहाँ पर, यहाँ पर मध्यमा आएगा, तर्जनी आएगा, तर्जनी तो मध्यमा, मध्यमा प्रेरित धारा की दिशा को बताएगा, प्रेरित धारा की दिशा को बताएगा, दिशा को व्यक्त करेगा। क्लियर। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। देखिए जो हमारा अगला जो क्वेश्चन है उसको एक बार समझ लीजिए, क्या है, क्या कह रहा है कि निम्न चित्र में दो कुंडली ए बी व सी डी के बीच एक छड़ चुंबक एन एस को तीर की दिशा में चलाने पर किस कुंडली में प्रेरित धारा बाईं ओर से देखने पर वामावर्त होगी। देखिए कि यदि हम इस, इस एस सिरे को यहाँ पर इधर ले जाएंगे तो इसका ये वाला जो फलक है इस कुंडली का एस फलक एस ध्रुव की भांति काम करेगा। इसमें इस फलक के अंदर से इधर से देखने पर ये एस फलक की भांति काम करेगा। इसमें दक्षिणावर्ती डायरेक्शन में धारा प्रवाहित होगी, दक्षिणावर्ती धारा इसमें प्रवाहित होगी इस सिरे से देखने पर। इसमें एन फलक दूर जा रहा है तो ये वाला फलक एस की भांति, ये वाला फलक एन की भांति, ये वाला फलक एन की भांति काम कर रहा है। It means इसमें वामावर्ती धारा प्रवाहित होगी। इसमें कौन सी धारा प्रवाहित होगी? वामावर्ती। तो हमें यही पूछा है कि वामावर्ती कौन सी कुंडली में प्रवाहित होगी, तो कुंडली ए बी में प्रवाहित होने वाली है। तो इसका आंसर क्या है? कुंडली ए बी। ये बोर्ड द्वारा जारी जो मॉडल प्रश्न पत्र है उसका प्रश्न पत्र हम, प्रश्न हमने यहाँ पर लिया है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये जो प्रश्न है विद्यार्थियों, हमने पिछले वर्षों में पूछे गए प्रश्नों को हमने यहाँ पर अब सम्मिलित किया है कि चित्र में वर्णित स्थिति के लिए संधारित्र की ध्रुवता ध्रुवता की प्रागोक्ति कीजिए। हमें इन संधारित्र की प्लेटों पर आवेश बताना है। देखो एन एस ध्रुव यदि इसके पास में आता है तो ये एस फलक की भांति ही काम करेगा, इसमें इस तरीके से धारा प्रवाहित होने वाली है। तो यहाँ से धनावेश चलेगा और इधर आकर इकट्ठा होता जाएगा। इधर आकर इकट्ठा होगा तो ए पर धनावेश आ जाएगा और बी पर ऋणावेश आ जाएगा। तो ए पर बी की तुलना में तुलना में धनावेश होगा, धनावेश होगा। मतलब ये वाला उच्च विभव पर है, ये वाला उच्च विभव पर और ये वाला होगा निम्न विभव पर, ऐसे समझ लीजिए आप। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम कि एक वर्गाकार चालक लूप चुंबकीय क्षेत्र में चित्रानुसार गतिशील है, तो लूप में प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात कीजिए। देखिए एक वर्गाकार लूप है, चुंबकीय क्षेत्र के अंदर ही ये गति कर रहा है, तो यहाँ पर आप समझेंगे कि यदि ये चुंबकीय क्षेत्र में ही गति कर रहा है, चुंबकीय क्षेत्र में ही गति कर रहा है, तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र में से यदि ये गति करता है तो इसमें से गुजरने वाली चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तत्पश्चात इसके अंदर कोई प्रेरित धारा उत्पन्न नहीं होगी, प्रेरित धारा शून्य होगी, तत्पश्चात इसमें दिशा हम ज्ञात नहीं कर पाएंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन के अंदर हमें कहा गया है कि एक आयताकार लूप चुंबकीय क्षेत्र से बाहर निकल रहा है तथा एक वृत्ताकार लूप चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश कर रहा है, लूपों में प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात कीजिए। देखिए इसके अंदर ये जब चुंबकीय क्षेत्र से बाहर निकल रहा है तो इसमें प्रेरित धारा की दिशा इस प्रकार से होगी कि वो चुंबकीय क्षेत्र में वृद्धि करे। तो देखिए यहाँ से आप दाहिने हाथ के अंगूठे के नियम की सहायता से मैग्नेटिक फील्ड में वृद्धि हो तो अंगूठा नीचे की ओर, अंगुलियां लूप के अनुदिश, तो वो ए बी सी में इसमें बहने वाली धारा होगी A B C D A, तो इसमें बहने वाली जो धारा की दिशा है वो A B C D A होगी। क्लियर। फिर देखो ये जब अंदर आ रहा है तो इसमें चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या में वृद्धि हो रही है। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की संख्या में कमी करने के लिए है अंगूठा ऊपर की ओर, अंगुलियां ऐसे हो जाएगी, अंगुलियां ऐसे होगी तो धारा की दिशा ऐसे, इसमें जो धारा की दिशा होगी वो पी आर क्यू पी की दिशा में होने वाली है।
विद्यार्थियों, हमने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का कलेक्शन आपके सामने रखा है। यदि आप इन प्रश्नों को तैयार कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक बोर्ड में परीक्षा में आने वाला जो प्रश्न पत्र है उसको सॉल्व करने में काफ़ी आसानी रहेगी और पॉसिबिलिटी है कि एज it is question भी आपको मिल जाए, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आपको इसी टाइप के मिलने वाले हैं। अब हम यहाँ पर देखेंगे आंकिक प्रश्न। विद्यार्थी, यदि आपने अभी तक हमारे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे के वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब आंकिक प्रश्न देख लीजिए। इकतीसवां क्वेश्चन है कि पूर्व से पश्चिम दिशा में स्थित कोई दो मीटर लंबा सीधा क्षैतिज तार 0.3 गुणा दस की घात माइनस चार टेस्ला के पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक के लंबवत पाँच मीटर प्रति सेकंड की चाल से गिर रहा है, तो तार के सिरों के मध्य प्रेरित विद्युत वाहक बल का तात्क्षणिक मान बताइए। देखिए, इस क्वेश्चन को एक बार समझ लेते हैं हम कि हमें पूर्व से पश्चिम दिशा में एक क्षैतिज तार दे रखा है, जिसकी लंबाई हमें दे रखी है दो मीटर। चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक दे रखा है जो कि उत्तर दिशा में होता है, बी बराबर 0.3 गुणा दस की घात माइनस चार टेस्ला, और ये जो इसका जो वेग है वो नीचे की ओर है, तो वेग नीचे की ओर, चुंबकीय क्षेत्र उत्तर दिशा में, और एल है पूर्व से पश्चिम दिशा में, तो तीनों एक दूसरे के लंबवत हैं। तत्पश्चात इस चालक के अंदर एक प्रेरित विद्युत वाहक बल ई बराबर बी एल भी उत्पन्न हो जाएगा। बी का जो मान है वो है 0.3 गुणा दस की घात माइनस चार, एल का मान है दो, बी का मान है पाँच। यहाँ से दो को पाँच से गुणा करेंगे दस, दस को इससे गुणा करेंगे तो पॉइंट हट जाएगा। ई का मान हमारे पास में आ जाएगा तीन गुणा दस की घात माइनस चार वोल्ट। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन के अंदर देखिए हमें क्या दे रखा है। ऐसे क्वेश्चन हमने इस आज के वीडियो में हम पहले भी देख चुके हैं, सोल्व कर चुके हैं, फिर भी देख लीजिए कि किसी परिपथ में 0.1 सेकंड में धारा 5 एम्पीयर से शून्य तक गिरती है। यदि औसत प्रेरित विद्युत वाहक बल 100 वोल्ट हैं तो परिपथ में प्रेरक के स्वप्रेरकत्व की गणना कीजिए। ई बराबर हमें दे रखा है 100 वोल्ट, dt का जो मान है वो हमें दे रखा है 0.1 सेकंड। जो धारा है वो है कि पाँच से जीरो एम्पियर हो रही है तो माइनस पाँच एम्पियर हो गई है। हमें एल का मान पूछा है, ई बराबर होता है minus L D I upon में डी टी। Then यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, एल बराबर माइनस में ई अपॉन में डी आई अपॉन में डी टी। वैल्यू पुट कर देता हूँ, माइनस में एल, ई का जो मान है वो है सौ, डी आई का जो मान है वो है माइनस में पाँच, डी टी का जो मान है वो है पॉइंट एक, माइनस माइनस प्लस हो गया, एक पॉइंट से ये जीरो कट गया, ये इसमें दो बार में कट जाएगा, दो हेनरी इसका solution आने वाला है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमें कहा गया है कि 0.5 हेनरी, 0.5 हेनरी, तो L बराबर हमें 0.5 हेनरी दे रखा है। स्वप्रेरकत्व वाली कुंडली में धारा दो सेकंड में शून्य से 10 एम्पियर हो जाती है। T का जो मान है dt में लिख देता हूँ दो सेकंड, और जो धारा है di वो हमें दे रखी है 10 एम्पियर। कुंडली में उत्पन्न प्रेरित विद्युत वाहक बल पूछा है जो कि माइनस में एल डी I upon में डी टी होता है। तो देखिए एल की जो वैल्यू है वो है 0.5, धारा का मान बढ़ रहा है शून्य से, जो कि दस माइनस जीरो दस हो जाएगा। डी टी हमें दे रखा है दो सेकेंड, तो ये यहाँ से पाँच बार में कैंसिल हो गया, तो माइनस में 2.5 वोल्ट का प्रेरित विद्युत वाहक बल विपरीत दिशा में क्रिएट होने वाला है, उत्पन्न होने वाला है। चौंतीसवां क्वेश्चन देखेंगे कि एक वर्गाकार लूप की भुजा की लंबाई चार मीटर है। हमें एक वर्गाकार लूप की जो भुजा है उसकी लंबाई दे रखी है चार मीटर तथा यह 2.5 टेस्ला के एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ है। बी का जो मान है वो हमें दे रखा है 2.5 टेस्ला। लूप के बाहर चुंबकीय क्षेत्र का मान शून्य है। यदि लूप दो मीटर प्रति सेकंड के वेग से चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत गति करता हुआ बाहर आ रहा है तो एक सेकंड पश्चात लूप में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान कितना होगा। तो देखिए एक सेकंड के बाद में ये एक मीटर, सॉरी आधा मीटर दूरी, एक सेकंड में दो मीटर चल रहा है तो दो मीटर की दूरी ये तय कर लेगा। कितनी दूरी तय कर लेगा? दो मीटर दूरी तय कर लेगा, जबकि इसकी भुजा की लंबाई चार मीटर है। समझें इसे। हमारे पास में इस तरीके से एक लूप है और वर्गाकार लूप है, इसमें मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है। ये तो इसकी प्रारंभिक स्थिति है और जब ये गति करता है तो एक सेकेंड पश्चात इसमें जो चुंबकीय क्षेत्र है वो इस तरीके से रह जाएगा। चुंबकीय क्षेत्र कि ये आधा चुंबकीय क्षेत्र ही इसमें से गुजरेगा। तो देखिए इस स्थिति के अंदर हम चुंबकीय फ्लक्स को एक बार देख लेते हैं। फाई वन, फाई वन बराबर है बी इंटू ए, और यहाँ पर है फाई टू चुंबकीय फ्लक्स, यहाँ पर है B by two into A, B by two into A. पहले वाले चुंबकीय फ्लक्स का अब आधा रह जाएगा। तो चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन डी फाई बराबर phi two minus phi one, तो B A by two minus B A, तो माइनस में बी ए बाई टू शेष रह जाएगा। हमें प्रेरित विद्युत वाहक बल पूछा है। प्रेरित विद्युत वाहक बल देखिए क्या होगा, ई बराबर, ई बराबर होता है D phi B upon D T with negative sign, तो माइनस में डी फाई बी की जो वैल्यू है वो है B A by two with negative sign upon D T, जो कि हमें एक सेकंड दे रखा है, एक सेकंड बता रखा है। तो माइनस माइनस प्लस हो गया, बी ए बाई टू आ गया। बी की जो वैल्यू है वो हमें 2.5 टेस्ला दे रखी है। ए यहाँ पर ये वर्गाकार लूप है जिसका क्षेत्रफल एल स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, तो 16 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो 16 बट्टे में 2, तो यहाँ से हमारे पास में ई बराबर आ गया है 2.5 गुणा 8, तो ये आ गया हमारे पास में 20 आ चुका है। 20 वोल्ट का प्रेरित विद्युत वाहक बल क्रिएट हो जाएगा, उत्पन्न हो जाएगा। पैंतीसवां क्वेश्चन देखेंगे आप कि किसी कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई समय टी पर निम्न प्रकार से निर्भर करता है, तो प्रेरित वोल्टता क्या होगी। ई बराबर बराबर होता है माइनस में डी फाई बी अपॉन में डी टी। ऐसा क्वेश्चन हम इस वीडियो में पहले भी देख चुके हैं। फाई की वैल्यू पुट कर देते हैं, two T square minus four T plus five, ये वेबर में है। तो देखिए डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, दो तो as it is, T square का करेंगे तो two T minus four as it is, T का करेंगे तो एक, फाइव का करेंगे तो जीरो, देन माइनस में फोर टी माइनस में फोर, ये हमारे पास में प्रेरित विद्युत वाहक बल ई आ गया है। हमें पूछा है टी बराबर दो सेकंड पर, टी बराबर दो सेकंड पर क्या हो जाएगा, ई बराबर माइनस में चार गुणा दो माइनस चार, ई बराबर माइनस में आठ माइनस चार बराबर माइनस का चार वोल्ट हमें मिलने वाला है।
तो देखिए विद्यार्थियों, ये थे कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्न। अब हम इस वीडियो के अंतिम पड़ाव की ओर चलते हैं। कुछ महत्वपूर्ण दीर्घ उत्तरीय प्रश्न अब यहाँ पर हम देख लेते हैं, समझ लेते हैं। देखिए, वैसे तो इसमें इस चैप्टर में से डेढ़ नंबर का एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जाएगा और डेढ़ नंबर का एक ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इनमें से जो प्रश्न पूछा जा सकता है वन एंड हाफ अंक का होने वाला है। तो वन एंड हाफ अंक के अकॉर्डिंग जिस क्वेश्चन की जो साइज है वो यहाँ पर बहुत ही कम टॉपिक है। तो इसमें आप हमारे को फेराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम पूछे जा सकते हैं जो कि वन एंड हाफ अंक में आ सकते हैं। इसके साथ में हमें भंवर धाराओं वाला जो क्वेश्चन है, भंवर धाराओं का जो पार्ट है, उसमें से हमारे को क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भंवर धाराएं क्या होती है और भंवर धाराओं के कोई दो अनुप्रयोग लिखिए, ये भी वन एंड हाफ में पूछा जा सकता है। इसके अलावा देखो हमने कुछ क्वेश्चन और भी शामिल किए हैं। हालांकि देखो क्वेश्चनों की जब साइज बड़ी हो जाती है तो उनके अंदर उनको पूछे जाने की संभावना क्यों है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वन एंड हाफ का होना चाहिए। तो वन एंड हाफ के लिए क्वेश्चन का जो लेंथ है वो बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर देख लेते हैं कि जो क्वेश्चन है वो देख लीजिए। हमारे पास में कुछ क्वेश्चन है कि समरूप चुंबकीय क्षेत्र में घूर्णन करते हुए छड़ में प्रेरित विद्युत वाहक बल के व्यंजक की व्युत्पत्ति कीजिए। ये वाला क्वेश्चन भी हमें पूछा जा सकता है। इसके लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है। इसके साथ में स्वप्रेरकत्व की परिभाषा पूछी पूछी जा सकती है, या केवल हमें ये पूछी जा सकती है कि लंबी प्रणालिका में उत्पन्न जो स्वप्रेरण है उसके कारण से जो स्वप्रेरकत्व है L बराबर mu zero N square A into L, इस सूत्र की व्युत्पत्ति पूछी जा सकती है। अन्योन्य प्रेरकत्व की डेफिनेशन और साथ में दो समाक्षीय प्रणालिकाओं के मध्य अन्योन्य प्रेरण का गुणांक, हालांकि इससे क्वेश्चन की जो साइज है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, तो फिर भी आप इसको ध्यान में रखें, माइंड में इसको रखेंगे। भंवर धाराएं क्या होती हैं, भंवर धाराओं के दो अनुप्रयोग भी आपको ध्यान में रखने हैं। इसके अलावा इसमें एक प्रत्यावर्ती धारा जनित्र का एक टॉपिक है, बट उसकी भी साइज काफ़ी बड़ी होती है, तो उसमें आपको पूछा जा सकता है कि उसका जो प्रेरित विद्युत वाहक बल क्रिएट होता है उसका व्यंजक आपको पूछा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में से वन एंड हाफ का जो क्वेश्चन आएगा उसकी साइज को देखते हुए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हमने इस वीडियो में अभी शामिल किए हैं, आप इनको तैयार करें। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगला वीडियो भी हम आपके लिए जल्दी ही लेकर आएंगे, प्रकाश से रिलेटेड होगा, ऑप्टिक्स से रिलेटेड होगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।